दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी फ़ोटो को passport size photo में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आप एक CSC सेंटर चलाते हैं या फिर आप किसी भी प्रकार की कोई भी ऑनलाइन शॉप चलाते हैं तो आप अपने सेंटर पर अपने किसी भी कस्टमर के फ़ोटो को passport size photo में कैसे प्रिंट कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से सिखाने वाला हूं। मैं आपको passport size photo बनाना भी सिखाऊंगा, साथ ही साथ उसको मैं आपको प्रिंट करके भी दिखाऊंगा। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फोटो को ओपन करने के बाद अब सबसे पहले आपको अपने फोटो को रिसाइज करना होगा, यानी कि आपको अपने फोटो को passport size photo में क्रॉप करना होगा। तो क्रॉप करने के लिए यहाँ पे आपको क्रॉप टूल का एक ऑप्शन मिलता है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब जैसे आप इसको सेलेक्ट करोगे तो ऊपर आपको विड्थ और हाइट के दो ऑप्शन मिलेंगे। अब विड्थ में आपको एंटर करना है 3.5 सेंटीमीटर और हाइट में आपको एंटर करना है 4.5 सेंटीमीटर। तो इस रेशियो को आपको ध्यान से देख लेना है, यही सेम रेशियो आपको एंटर करना है। अब जैसे आप एंटर करोगे तो आपके फोटो के चारों ओर कुछ इस तरीके से कॉर्नर आ जाएंगे। इन कॉर्नर का इस्तेमाल करके आपको फ्रेम के अंदर अपना जो फोटो है कुछ इस तरीके से आपको सेट करना है। अब दोस्तों फोटो को सेट करने का मैं आपको एक सबसे अच्छा तरीका बता देता हूं जिसको फोटोग्राफर भी यूज करते हैं। तो जब भी आप अपने फोटो को सेट करते हैं तो फोटो को सेट करते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपके फोटो के जो दोनों शोल्डर है, यानी कि जो दोनों कंधे हैं, वो फ्रेम के अंदर इक्वली सेट होना ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ये जो फोटो है और यहाँ पे मेरे फोटो के जो दोनों कंधे हैं वो इक्वली फ्रेम के अंदर है। तो कुछ इस तरीके से ही आपको अपने फोटो को सेट करना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे राइट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको टिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो फोटो है वो परफेक्ट साइज में क्रॉप हो चुका है। तो फोटो को रिसाइज करने के बाद अब बारी आती है फोटो के बैकग्राउंड को चेंज करने की। तो फोटो का बैकग्राउंड चेंज करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको अपने फोटो के बैकग्राउंड में या तो रेड कलर को फिल करना है या फिर आपको ब्लू कलर को फिल करना है या फिर आपको व्हाइट कलर को फिल करना है। इन तीनों में से ही आपको कोई भी एक कलर को फिल करना है, क्योंकि ये तीनों कलर यानी कि रेड, ब्लू और व्हाइट, यही तीनों कलर प्रोफेशनल कलर होते हैं passport size photo के लिए। इन तीनों के अलावा आपको किसी दूसरे कलर को फिल नहीं करना है। जैसे कि मैं अपने फोटो के बैकग्राउंड में रेड कलर को फिल करने वाला हूं। तो बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए पहले आपको इस बैकग्राउंड को रिमूव करना होगा। बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए ऊपर आपको क्विक सिलेक्शन टूल का एक ऑप्शन मिलता है, इस टूल को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब जैसे आप टूल को सिलेक्ट करोगे तो आपका जो कर्सर है वो कुछ इस तरीके का आपको दिखाई देगा। अगर आपको इस कर्सर को छोटा या फिर बड़ा करना है तो आपके कीबोर्ड में करली ब्रैकेट के जो दो बटन होते हैं, जैसे ही आप उनको प्रेस करोगे तो यहाँ पे जो कर्सर है ये छोटा बड़ा आप यहाँ से कर सकते हैं। अब बैकग्राउंड को चेंज करने से पहले मैं फोटो को थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से दिखाई दे। अगर आप Photoshop में किसी भी ऑब्जेक्ट को जूम आउट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल माइनस बटन को एक साथ प्रेस करना है। अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को जूम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस बटन को एक साथ प्रेस करना है।
अब दोस्तों बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए यहाँ पे आपका ये जो कर्सर है इसको आपको बैकग्राउंड पे कुछ इस तरीके से ड्रैग करना है। अब जैसे आप ड्रैग करोगे तो आपका जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों कई बार क्या होता है कि ये छोटी मोटी गलतियां कर देता है, यानी कि जो टूल है ये छोटी मोटी बैकग्राउंड को सिलेक्ट करने में गलती कर देता है। यहाँ पे इसने फोटो को भी सिलेक्ट कर लिया है, तो आपको क्या करना है, आपको इसको मैनुअली ठीक करना होगा। तो ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से माइनस ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ये जो कर्सर है इसको आपको थोड़ा सा छोटा करना है। उसके बाद जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है ये यहाँ पे ठीक हो जाएगी। इसी तरीके से जहाँ पर भी आपको लगता है कि इसने गलत एरिया को सिलेक्ट कर लिया है तो उसको आपको कुछ इस तरीके से मैनुअली यहाँ पे फिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी ये जो प्रॉब्लम है ये पूरी तरीके से ठीक हो चुकी है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोटो पे राइट क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फीदर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टू पिक्सल का फीदर देना है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो भी कलर आप फोटो में फिल करना चाहते हैं उस कलर को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप जो भी कलर बैकग्राउंड में रखना चाहते हैं, रेड, ब्लू या फिर वाइट, उसको यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको ज़्यादा ब्राइट कलर को सिलेक्ट नहीं करना है। यहाँ से आपको लाइट कलर यानी कि हल्के कलर को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड में डिलीट बटन को प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करोगे तो आपके सामने एक छोटी सी विंडो ओपन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको कंटेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको बैकग्राउंड कलर को सिलेक्ट करना है और सिंपली आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ओके पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे फोटो के बैकग्राउंड में रेड कलर फिल हो चुका है और काफ़ी परफेक्ट तरीके से फिल हो चुका है। अब दोस्तों ये जो सिलेक्शन है इसको आपको रिमूव करना होगा। अगर आप Photoshop में किसी भी सिलेक्शन को रिमूव करना चाहते हैं तो आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस डी बटन को प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करोगे तो जो सिलेक्शन है वो हट जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी परफेक्ट तरीके से यहाँ पे फिल हो चुका है। अब मैं यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपका जो फोटो है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क है और आप उसको ब्राइट करना चाहते हैं तो ब्राइट करने के लिए यहाँ पे आपको इमेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको अपने माउस का कर्सर लेके आना है और यहाँ पे आपको ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ से आपको अपने हिसाब से जो ब्राइटनेस है, जो कॉन्ट्रास्ट है, उसको कम या ज़्यादा कर लेना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपका ये जो फोटो है ये प्रिंट होने के लिए रेडी है। तो फोटो को प्रिंट करने के लिए आपको ए फोर साइज का एक नया पेज लेना होगा। तो नया पेज लेने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस एन बटन को एक साथ प्रेस करना है।
अब जैसे आप प्रेस करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको ए फोर साइज का एक फॉर्मेट मिलेगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपको यहाँ पे फॉर्मेट नहीं मिलता है तो यहाँ पे आपको प्रिंट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ए फोर साइज का फॉर्मेट मिल जाएगा। इसको आपको सेलेक्ट करना है और सिंपली नीचे आपको क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्रिएट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ए फोर साइज का पेज आ जाएगा। अब दोस्तों वापस आपको अपने फोटो वाले पेज पर आना है। अब यहाँ पे आपको इस फोटो को कुछ इस तरीके से ड्रैग करना है और ए फोर साइज वाले पेपर पे लाके ड्रॉप कर देना है। अब यहाँ पे आपको अपने फोटो को एक अच्छा सा बॉर्डर देना होगा। तो बॉर्डर देने के लिए यहाँ पे आपको एडिट का ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्ट्रोक का ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कलर में ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको विड्थ में एंटर करना है टेन पिक्सल और सिंपली आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ओके पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे फोटो के चारों तरफ एक अच्छा सा बॉर्डर आ चुका है। अब इस फोटो को आपको इस पेज के अंदर कुछ इस तरीके से अच्छे से सेट करना होगा। लेकिन सेट करने से पहले कुछ ज़रूरी बातें हैं जो मैं आपको समझा देता हूं। ए फोर साइज के पेज पर आप एक बार में बयालीस फोटो को प्रिंट कर सकते हैं और एक लाइन में आपको छः फोटो को प्रिंट करना है, यानी कि एक रो लाइन में आपको छः फोटो को प्रिंट करना है। इसी तरीके से आप इस पेज पर टोटल बयालीस फोटो को प्रिंट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको अपने फोटो को अच्छे से सेट करना होगा। तो सेट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस टी बटन को एक साथ प्रेस करना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से छोटा या बड़ा करके अपने फोटो को सेट कर लेना है। उसके बाद एक लाइन में आपको छः फोटो को ऐड करना होगा। अगर आप छः फोटो को ऐड करके प्रिंट करोगे तो आपके जो फोटो हैं वो परफेक्ट साइज में प्रिंट होंगे। तो आपको क्या करना है, आपको छः फोटो सेट करने हैं। तो छः फोटो को सेट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में ऑल्ट और शिफ्ट बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है और कुछ इस तरीके से आपको अपने फोटो की कॉपी बना लेनी है। और कॉपी बनाने के बाद कुछ इस तरीके से आपको एक लाइन में छः फोटो को यहाँ पे सेट करना होगा। जैसे कि यहाँ पे चार फोटो सेट हो चुके हैं। अब इस तरीके से आपको छह फोटो को सेट करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ, आपको अपने कीबोर्ड में ऑल्ट और शिफ्ट बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है और आपको अपने जो छह फोटो हैं कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे सेट कर लेने हैं। अगर ये सेट नहीं होते हैं तो जो कीबोर्ड में एरो बटन होते हैं अप डाउन और लेफ्ट राइट वाले, कुछ इस तरीके से ड्रैग आपको करना है और आपको अपने जो फोटो हैं उनको अच्छे से पेज के अंदर सेट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जो फोटो हैं वो लगभग यहाँ पे सेट हो चुके हैं। अब जितने भी फोटो की आपको ज़रूरत है उतने ही फोटो की आपको यहाँ पे कॉपी बना लेनी है। अब कॉपी कैसे बनानी है तो सबसे पहले यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से सभी फोटो को एक साथ सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस सी बटन को प्रेस करना है।
अब जैसे आप प्रेस करोगे तो आपके फ़ोटो की कॉपी बन जाएगी। उसके बाद आपको ओल्ट बटन को प्रेस करके रखना है और आपको कुछ इस तरीके से फ़ोटो को नीचे की तरफ ड्रैग करना है। जैसे आप ड्रैग करोगे तो आपके फ़ोटो की जो कॉपी है वो यहाँ पे बन जाएगी। इसी तरीके से जितने भी फ़ोटो की आपको ज़रूरत है उतने ही फ़ोटो की यहाँ पे आपको कॉपी बना लेनी है। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आप यहाँ पे 42 फ़ोटो को एक साथ प्रिंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे 42 फ़ोटो को ऐड कर लिया है। तो एक बार में आप ए फोर साइज पर 42 फ़ोटो को प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन जैसे कि अगर आपको 18 फ़ोटो को प्रिंट करना है तो कुछ इस तरीके से आपको केवल 18 फ़ोटो को ही यहाँ पे ऐड कर लेना है। उसके बाद इन फोटो को आपको प्रिंट करना है। तो प्रिंट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस पी बटन को एक साथ प्रेस करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने प्रिंट सेटअप आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको प्रिंट सेटिंग का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अगर आप हाई क्वालिटी में फोटो को प्रिंट करना चाहते हैं तो इस सेटिंग को आपको ध्यान से समझना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट साइज का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको ए फोर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ओरिएंटेशन का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको पोर्ट्रेट को चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको पेपर टाइप का एक ऑप्शन मिलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। अगर आप हाई क्वालिटी में फोटो को प्रिंट करना चाहते हैं इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको इप्सन प्रीमियम ग्लोसी को सिलेक्ट कर लेना है अगर आप हाई क्वालिटी में फ़ोटो को प्रिंट करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको क्वालिटी का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आपको ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्केल टू फिट मीडिया, इस पे आपको टिक कर देना है। अगर आप इस पे टिक नहीं करोगे और डायरेक्ट आप यहाँ से इसको प्रिंट कर दोगे तो आपके जो फोटो है वो साइड से कट जाएंगे, यानी कि कॉर्नर कट जाएंगे और आपके जो फोटो हैं वो अच्छी साइज में प्रिंट नहीं होंगे। तो इस ऑप्शन पर आपको प्रिंट करने से पहले टिक ज़रूर कर देना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको प्रिंट पे क्लिक करके आपको अपने फ़ोटो को प्रिंट कर लेना है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जो फ़ोटो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी में और अच्छे तरीके से प्रिंट हुए हैं। फ़ोटो का कोई भी कॉर्नर नहीं कटा है, अच्छी साइज में फ़ोटो प्रिंट हुए हैं। आप भी कुछ इस तरीके से अपना या फिर अपने किसी भी कस्टमर के फ़ोटो को प्रिंट कर सकते हैं। आप इससे भी अच्छे तरीके से फ़ोटो को प्रिंट कर सकते हैं। हालांकि कैमरे की नज़र आपको उतने अच्छे तरीके से इन फ़ोटो को नहीं दिखा पा रही है, लेकिन वास्तव में यकीन मानिए कि ये फ़ोटो काफ़ी अच्छे तरीके से प्रिंट हुए हैं और आप भी इससे भी अच्छे तरीके से आप फ़ोटो को प्रिंट कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी बहुत Photoshop की नॉलेज है तो आप और भी अच्छे तरीके से फ़ोटो को प्रिंट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे फ़ोटो के अंदर आपको ज़्यादा कलाकारी करके नहीं दिखाया है, मैंने आपको नॉर्मल जो कस्टमर के फ़ोटो प्रिंट किए जाते हैं वैसे तरीके से ही मैंने फ़ोटो को यहाँ पे प्रिंट करके दिखाया है। लेकिन अगर आप अपने फ़ोटो को प्रिंट करोगे तो आप और भी अच्छे तरीके से प्रिंट कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटा बजा के कर देना।